इन साथियों, आज बात करने वाला हूँ जो geography की सेकंड पार्ट सेकंड में। यहाँ से हम डिस्कस करने वाले हैं फिफ्टी वन से जो है ना हंड्रेड तक के जो भी क्वेश्चन है वो डिस्कस करेंगे यहाँ पर। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चंस की ओर। यदि उससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों की ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस है ना सारा का सारा जो है टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में पेपर होने वाला है तेरह मार्च को, उसके लिए सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ आपको। नोट भी करते जाइए और याद भी करते जाइएगा, इन्हीं में से क्वेश्चन आएँगे आपके। फिफ्टी वन, ओजोन परत किस वायुमंडलीय परत में पाई जाती है? आपको बताना है ओजोन परत किस वायुमंडलीय परत में पाई जाती है। समताप मंडल में पाई जाती है, अभी आपको बताया था लास्ट वीडियो में, तो है ना समताप मंडल में ओजोन परत पाई जाती है। और ये क्वेश्चन 2021 में भी आया और कई सारे पेपरों में ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, तो इसको आप याद कर लीजिएगा। उसके बाद है वायुमंडल किस परत, वायुमंडल की किस परत से रेडियो तरंगें परिवर्तित होती हैं, तो ये आपको बताना है। आयन मंडल से है ना रेडियो तरंगें परिवर्तित होती हैं। नेक्स्ट सी ऑप्शन, वायु दाब मापने का यंत्र कौन सा है? ये क्वेश्चन है ना आपको बताना है। वायु दाब मापने का यंत्र कौन सा होता है, कमेंट सेक्शन में आप बताना इसको। फिफ्टी फोर, वायुमंडल की आर्द्रता मापने वाला यंत्र कौन सा है, ये आपको बताना है। तो सी ऑप्शन हाइग्रोमीटर जो होता है वायुमंडल की आर्द्रता मापने के लिए यूज़ किया जाता है। इसको भी देख लो, वायु वायुदाब मापने का यंत्र फिफ्टी थ्री का बैरो बैरोमीटर होता है वायुदाब मापने के लिए। इसका जो बी ऑप्शन है वो सही आंसर है। नेक्स्ट फिफ्टी फाइव, ओजोन परत पृथ्वीवासियों की रक्षा करती है, किससे रक्षा करती है वो आपको बताना है। सूर्य से निकलने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से है ना ओजोन परत आप मनुष्यों की रक्षा करती है। नेक्स्ट फिफ्टी सिक्स, विश्व में चावल का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है, ये आपको उत्पादन बताना है। चीन जो देश है विश्व में सर्वाधिक चावल उत्पादन में अग्रणी है, मतलब पहले स्थान पर है। फिफ्टी सेवन, विश्व में चाय का सर्वाधिक उत्पादक देश है, अब आपको ये बताना है। फिफ्टी सेवन ये ऑप्शन भारत जो है ना चाय के उत्पादन में पहले नंबर में है विश्व में।
फिफ्टी एट, विश्व में केले का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? ये क्वेश्चन है ना, ये ऑप्शन इसका सही आंसर है। भारत जो है ना केले का उत्पादन करने वाला विश्व में सबसे पहला स्थान रखता है। फिफ्टी नाइन, विश्व में लौह अयस्क का सबसे ज़्यादा उत्पादन है ना करता है, तो फिफ्टी नाइन का ऑप्शन सी रूस इसका सही आंसर होगा। लौह अयस्क में पहले स्थान पर है विश्व में। सिक्सटी, विश्व में कोयले का सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है, तो ये जो है ना चीन, विश्व में सबसे ज़्यादा कोयले का उत्पादन करता है चीन, इसको भी ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिक्सटी वन, विश्व में टिन का सर्वाधिक उत्पादन दे, उत्पादक दे, उत्पादक देश है, तो आपको बताना है सबसे ज़्यादा उत्पादक जो है ना टिन का कौन करता है? मलेशिया। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है इसको। सिक्सटी टू, पूर्व का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? अब आपको ये बताना है पूर्व का मैनचेस्टर कौन है? ओसाका जो है ना पूर्व का मैनचेस्टर है। नेक्स्ट सिक्सटी थ्री, संसार की छत किसे कहा जाता है? आपको अब ये क्वेश्चन बताना है और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पामीर के पठार को है ना संसार की छत कहा जाता है या विश्व की छत किसे कहा जाता है? पामीर के पठार को। नेक्स्ट सिक्सटी फोर, निम्नलिखित में से किस शहर को इंटरनल सिटी या हेलो सिटी कहा जाता है? तो इसका जो ऑप्शन सी रोम जो है ना सही आंसर है। रोम को हम होलो सिटी या इंटरनल सिटी के नाम से जानते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट कर लो आप। सिक्सटी फाइव, दक्षिण ध्रुव पर पहुँचने वाला प्रथम व्यक्ति था, कौन व्यक्ति था जो है ना दक्षिण ध्रुव पर पहुँचा था? इसका जो डी ऑप्शन है एमंडसेन, इसका सही आंसर होगा। कौन सा? एमंडसेन। नेक्स्ट सिक्सटी सिक्स, उत्तरी ध्रुव पर सर्वाधिक, सर्वप्रथम पहुँचने वाला व्यक्ति था, तो ये जो है ना सी ऑप्शन रॉबर्ट प्यारी इसका सही आंसर है। उत्तरी ध्रुव पर सर्व, सर्वप्रथम पहुँचने वाला व्यक्ति था रॉबर्ट प्यारी। सिक्सटी सेवन, विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीपीय प्रायद्वीप है, तो सिक्सटी सेवन का आपको बताना है बी ऑप्शन अरब प्रायद्वीप इसका सही आंसर है। कौन सा? अरब प्रायद्वीप। सिक्सटी एट, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन डेल्टा है? गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा, ठीक है। नेक्स्ट सिक्सटी नाइन, विश्व की सबसे ऊँची सड़क कौन सी है? तो विश्व, अब आपको बताना है विश्व की सबसे ऊँची सड़क लेह मनाली मार्ग जो है ना विश्व की सबसे ऊँची सड़क है। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये भारत में ही स्थित है।
सेवेंटी, विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी है, तो ये जो नदी है आपको बताना है। इसका जो सही आंसर होने वाला है वो है राइन नदी। जो राइन नदी है सबसे व्यस्त नदी है। सेवेंटी वन, अरब सागर की रानी कहा जाता है। अब आपको बताना है अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है। कोचीन को जो है ना अरब सागर की रानी कहा जाता है। सेवेंटी टू, भारत का क्षेत्रफल संपूर्ण विश्व के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल के कितना प्रतिशत है? ये टू पॉइंट फोर परसेंट है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है आपके पेपर में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट कीजिएगा आप। नेक्स्ट सेवेंटी थ्री, भारतीय राज्यों में सर्वाधिक लंबी तटरेखा किस राज्य की है? तो ये जो राज्य है इसका नाम बताना है आपको। ऑप्शन सी गुजरात की जो है ना तटीय रेखा सबसे लंबी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी ध्यान रखना आप। सेवेंटी फोर, निम्न में से किस राज्य की तटीय सीमा सबसे छोटी है? ये जो सीमा है बी गोवा की, ये सबसे छोटी सीमा है गोवा की, ध्यान रखना तटीय सीमा। सबसे बड़ी है गुजरात की। सेवेंटी फाइव, भारत का दक्षिणतम बिंदु है। भारत का दक्षिणतम बिंदु क्या है ये आपको बताना है। डी ऑप्शन इंदिरा पॉइंट, ये भी क्वेश्चन कई बार आया। भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? इंदिरा पॉइंट। सेवेंटी सिक्स, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? अब आपको क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का जो है ना स्थान बताना है विश्व में, सातवां स्थान है क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से। सेवेंटी सेवन, कर्क रेखा भारत में कितने राज्यों से गुजरती है? तो ये जो है ना डी ऑप्शन आठ राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा, भारत के आठ राज्यों से होकर। सेवेंटी एट, भारत का प्रमाणिक समय मापा जाता है। ये आपको बताना है भारत का प्रमाणिक समय कहाँ से मापा जाता है। बी ऑप्शन साढ़े बयालीस डिग्री देशांतर से, ये इलाहाबाद से मैच किया गया है। सेवेंटी नाइन, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो ये जो है ना राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है और उसके सेकंड नंबर पे आता है मध्य प्रदेश। तो ये भी ध्यान रखना, मध्य प्रदेश से क्वेश्चन पूछा जाता है। एट्टी, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो ये जो है ना क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य गोवा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, आ सकता है यहाँ से क्वेश्चन।
आपको बताना है एट्टी वन, पश्चिम की ओर बहने वाली नदियों को चुनें। पश्चिम की ओर कौन कौन सी नदियाँ जो है ना बहती हैं उनको बताना है। तो ये नर्मदा पश्चिम की ओर बहती है, ताप्ती भी पश्चिम की ओर, और साबरमती ये भी जो है ना पश्चिम की ओर बहने वाली नदियाँ हैं। नेक्स्ट एट्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त होती है? तो इसका जो है ना काली मिट्टी में कपास जो होता है तो बहुत अच्छी मात्रा में है ना उगता है, तो इसका बी ऑप्शन सही होगा, काली। एट्टी थ्री, निम्न में से अपशिष्ट पर्वत का उदाहरण है। अपशिष्ट पर्वत का ये क्वेश्चन आया भी है 2021 में। एट्टी थ्री ए ऑप्शन अरावली का उदाहरण है, ध्यान रखना है इसको। फिर सिक्सटी एट्टी फोर, दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो ये जो है ना कावेरी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है। दक्षिण की गंगा आपसे पूछा जाए किसे कहा जाता है, तो कावेरी को कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। नेक्स्ट एट्टी फाइव, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? आपको भारत की सबसे लंबी नदी बताना है, गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है। इसकी जो लंबाई है पच्चीस पचास किलोमीटर करके कुछ है। एट्टी सिक्स, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? अब आपसे जलप्रपात के बारे में पूछा गया है। जोग जल जोग जलप्रपात जो है वो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिएगा। एट्टी एट्टी सेवन, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? इसका जो बी ऑप्शन है सतलज नदी पर बनाई गई है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और नोट भी कर लीजिएगा। नेक्स्ट एट्टी एट, हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो ये जो है ना महानदी पर बनाया गया है। हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? महानदी पर। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट करते जाइए। एट्टी नाइन, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? एट्टी नाइन ए ऑप्शन इसका सही आंसर है, नर्मदा। सरदार सरोवर परियोजना, ये भी क्वेश्चन है ना एक से दो बार पूछा गया है लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर में। नाइन्टी, उत्तर भारत के मैदान उत्तर भारत के मैदानी भागों में शीत ऋतु में किस कारण से वर्षा होती है? उत्तर भारत के मैदानी भागों में शीत ऋतु में किस कारण से वर्षा होती है? इसका कारण आपको बताना है। पश्चिमी विक्षोभ से है ना वर्षा होती है सर्दियों में भी। Next eighty one sorry ninety one, भारत में सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? ये मासिम राव है। मासिम राव भारत में सर्वाधिक वर्षा होती है इस जगह पर। और ये क्वेश्चन कई बार पेपरों में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार ये क्वेश्चन आ सकता है, नोट कर लेना। 92 भारत में सबसे ज़्यादा गर्म स्थान है, तो गर्म स्थान कौन सा है? जैसलमेर। इसको भी नोट कर लेना, भारत में सबसे ज़्यादा गर्म स्थान जो है ना जैसलमेर है। 93 भारत में ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली गर्म हवाओं को कहा जाता है। भारत में ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली हवाओं को कहा जाता है, ये इसका जो है ना लू कहा जाता है। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, लू कहा जाता है। 94 भारत में सबसे पुरानी पर्वतमाला है। भारत में सबसे पुरानी पर्वतमाला कौन सी है, ये आपको बताना है। डी ऑप्शन अरावली जो है ना भारत में सबसे पुरानी पर्वतमाला है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है, नोट कर लेना इसको। 95 निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा देश के सर्वाधिक राज्यों को छूती है? तो ये जो 95 का करेक्ट आंसर क्या होगा?
डंडा लेके यार वो यार
निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा देश के सर्वाधिक राज्यों को छूती है? तो बी ऑप्शन उत्तर प्रदेश जो है ना इसका सही आंसर होगा। 96 सुंदरबन डेल्टा कौन सी नदी है ना बनाती है? यह भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, इसका डी ऑप्शन सही आंसर होगा, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदी सुंदरबन डेल्टा का निर्माण करती हैं। नेक्स्ट 97 निम्नलिखित में निम्नलिखित में से रबी फसलों का चयन की चयन करें। 97 का आपको बताना है। बी ऑप्शन इसका सही आंसर है, गेहूं है रबी फसल, मटर भी रबी फसल ही है और राई, ये तीन फसलें जो है ना रबी की फसलें हैं। ध्यान रखना रबी की फसलें और खरीफ की फसलें पूछी जाती हैं। 98 निम्नलिखित में से खरीफ फसलों को है ना चुनना है आपको। अभी हमने ऊपर रबी की फसलों के बारे में डिस्कस किया है और नीचे अभी खरीफ की फसलों के बारे में। तो ये धान, गन्ना और अरहर और जो आपका ज्वार, ये जो है ना खरीफ की फसलें हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट कर लेना इसको भी। 99 भारत में रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक है, इसको आपको बताना है। कर्नाटक जो है ना भारत में सबसे बड़ा रेशम का उत्पादक है, ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है। हंड्रेड केसर का सर्वाधिक उत्पादन होता है, केसर का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? जम्मू एंड कश्मीर में। ये क्वेश्चन भी आपके पेपर में पूछा गया है। इस तरह से ये जो है ना सेकंड पार्ट आपका कंप्लीट हो चुका है। यदि वीडियो सही लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट सेक्शन में अपने डाउट को पूछ सकते हैं।
जय हिंद साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।